Hi Friends, आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट और झटपट बनने वाला टेस्टी MatarPulao. होटलों में और शादियों में बनने वाला ये Pulao आप यहाँ पर घर पर रखे मसालों से ही आसानी से झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आइए इस टेस्टी Pulao की रेसिपी को बनाना हम शुरू करते हैं। इस Pulao को बनाने के लिए आप कोई भी एक कप या कटोरी सेट कर लीजिए और सारी सामग्री उसी से लीजिए। हमने यहाँ डेढ़ कप बासमती राइस लिया है और इन राइस को हम अच्छे से वॉश कर कर पंद्रह मिनट के लिए सोक कर देंगे। ज़्यादा पंद्रह मिनट से ज़्यादा सोक नहीं करेंगे, नहीं तो जब हम इसे पकाएंगे तो दाना टूटने लगेगा। और अब हम यहाँ पर एक पैन लेंगे और पैन में दो बड़े चम्मच हम घी डालेंगे। ये Pulao यहाँ मैं घी से बना रही हूँ, आप चाहें तो इसे तेल से भी बना सकते हैं। पचास ग्राम काजू लेंगे और इन काजू को हम यहाँ पर गोल्डन ब्राउन होने तक लो फ्लेम पर भुनेंगे। दो से तीन मिनट का समय लगता है काजुओं को भूनने में। और ये देखिए काजू गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तो हम इन्हें निकाल कर साइड पे रख लेंगे। पच्चीस ग्राम किशमिश लेंगे और इसे भी लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए भूनेंगे। किशमिश हल्की सी फूलने लगी है तो इस स्टेज पर हम ये किशमिश निकाल लेंगे। Pulao जो है वो घी में ही बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, तो मैं यहाँ इसे घी में बना रही हूँ। अब हम यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम पनीर लेंगे, उन्हें मैंने इसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे रोस्ट करना है। पनीर की दोनों साइड गोल्डन ब्राउन होने में पाँच से छः मिनट का समय लगता है। गोल्डन ब्राउन होने पर इसे भी हम निकाल के साइड पे रख लेंगे। अब हम Pulao बनाएंगे, तो हमने एक कढ़ाई ली है और जो हमने काजू और पनीर फ्राई किए थे वो घी डालेंगे बचा हुआ, और दो बड़े चम्मच घी हम इसमें और ऐड करेंगे। और इसे बहुत ही फ्लेवरफुल बनाने के लिए मैंने यहाँ कुछ गरम मसाले लिए हैं, काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची, सिनेमन स्टिक, इलायची और चक्रफूल। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देंगे ये Pulao में, इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। दो यहाँ पर हम तेज पत्ते डालेंगे और इन सबको हम घी के साथ एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। बहुत ही बढ़िया खुशबू आने लगी है। तो इस स्टेज पर हमने यहाँ एक प्याज को स्लाइसेस में कट कर कर लिया है, वो ऐड करेंगे और मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए इसे भून लेंगे। दो मिनट के बाद हम इसमें जो हमने ये अदरक के लच्छे काट के लिए हैं वो ऐड करेंगे, इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए।
और अब हम इसे गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे प्याज, उसके बाद हम एक कप मटर लेंगे। जिस कप से हमने चावल लिए थे वही एक कप भरकर हम यहाँ फ्रेश मटर लेंगे और मटर को हम दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें गाजर डालेंगे। मैंने यहाँ ऑरेंज गाजर ली है, अगर आपके पास नहीं है तो आप लाल वाली गाजर भी ले सकते हैं। और अब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे स्लाइसेस में कटी हुई। और इन मिर्च को डालने के बाद जो मटर और गाजर हैं वो हमारे पक नहीं जाते तब तक हम इसे पकाएंगे। गाजर और मटर देखिए ये अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो अब हम इसमें जो हमने राइस सोक करके रखे थे पंद्रह मिनट के लिए, उसका जो पानी है वो हम निकाल लेंगे और राइस को हम यहाँ कढ़ाई में डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी सब्जियों के साथ। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो हमने हरी मिर्च भी डाली है, तो मैं यहाँ एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ ताकि ज़्यादा स्पाइसी ना हो Pulao. और एक चम्मच भर के हम यहाँ गरम मसाला ऐड करेंगे। नमक एक बड़ा चम्मच, नमक आप आपके स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से राइस और सब्जियों के साथ मिला लेंगे और दो मिनट तक हम इसे पकने देंगे ताकि जो मिर्च और गरम मसाला है वो घी में अच्छे से भुन जाए और अच्छी खुशबू आने लगे। दो मिनट के बाद हम इसमें तीन कप पानी डालेंगे। जिस कप से हमने चावल लिए थे, डेढ़ कप चावल लिया था, तो हम यहाँ तीन कप पानी डाल रहे हैं। उसी रेशो से चावल में पानी डालेंगे तो जो राइस है वो एकदम परफेक्ट बनेगा। और एक एक चम्मच भरकर नींबू का रस डालेंगे, इससे जो हमारे जो Pulao का राइस है वो एकदम खिला खिला बनेगा। अब हम इसे लो फ्लेम पर ढककर आठ से नौ मिनट के लिए हम इसे पकने देंगे। इसे पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं, तो अब हम इसका ढक्कन हटा के देखेंगे कि ये जो चावल हैं वो हमारे काफ़ी हद तक पक चुके हैं। तो अब हम इसमें जो हमने रोस्ट किया हुआ पनीर और रोस्ट किए हुए काजू ऐड करेंगे और जो किशमिश भी थी वो भी हम यहाँ इसे ऐड कर देंगे। घी में बनने से इसमें बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है। अगर आप ये Pulao जो घी में बना रहे हैं, थोड़ा सा पानी है अभी इनमें और चावल भी थोड़ा कच्चा है, तो अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए और लो फ्लेम पर पकने देंगे। तीन मिनट के बाद ये देखिए पानी जो है वो सारा सूख चुका है और चावल भी हमारा परफेक्टली कुक हो चुका है। ये देखिए मैं इसे चावल के दाने को प्रेस कर रही हूँ तो वो इजीली ब्रेक हो रहा है, मतलब ये परफेक्टली कुक हो चुका है। तो ये जो हमारा Pulao है उसे हम ढककर पाँच मिनट के लिए बंद रख देंगे। गैस का फ्लेम हमें यहाँ बंद कर देना है। पाँच मिनट के बाद ये देखिए ये जो हमारा टेस्टी और स्वादिष्ट Pulao है वो बनकर तैयार है। हरे धने से इसे गार्निश करेंगे और अब हम इसे रायते के साथ सर्व करेंगे। तो देखिए कितनी झटपट से हमारा जो टेस्टी Pulao है वो बनकर तैयार है। तो इन सर्दियों के मौसम में आप मेरी इस Pulao की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए और मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो please like, share and subscribe my channel.